चलिए अब बड़ी खबरों का रोख करते हैं पब्लिक इंटरस्ट में कुछ दिन पहले हमने एक खबर दिखाई थी आपको एक जूस वाले ने सट्टेवाजी एप महादेब बुक के जरीए विदेश में बैठे बैठे करोडों रुपे के वारे नहरे कर डाले जूस वाले के शाई खर्च में बॉलिवुड स्टार्स पर कुप पैसे लुटाए गए अब अरोप लग रहे हैं कि चुनाब में भी महादेब एप के जरीए फंडिंग की कोशिश हुई है आज ऐसी खबर आई जिससे 36 गड़ के CM बुपेश भगेल की मुश्किलें बढ़ सकती है महादेब सटेबाजी एप है क्या आप जरा इस पर गौर कीजिए महादेब सटेबाजी एप यहनी ED Enforcement Drug Trade ने उसको लेकर एक बड़ा दावा किया ED के मताबिक महादेब बैटिंग एप के परमोटर्स ने मुख्यमंत्री बुपेश भगेल को फंडिक की CM बुपेश भगेल को 508 करोड रुपे दिये गए कल ED ने भिलाई में एक चापा मारा था जिसमें 5 करोड 49 राख रुपे बरामद हुए थे असीमदास नाम के कूरियर को पकड़ा गया उसकी कार से 3 करोड 12 राख रुपे बरामद हुए और उसकी निशान देई पर उसी के घर से 5 करोड 49 राख रुपे की रकम जो है वो टोटल मिली और ये पैसा आया कहां से था ये दुबई से पैसा आया था इडी की पूछताश में ये खुलासा खुद असीमदास नहीं किया उसने कहा कि जो रुपे इडी ने बरामद किये हैं वो महादेव एप के परमोटर्स के ही हैं असीमदास ने ये भी कहा कि सारी रकम 36 गड़ चुनाओं में भगेल इन्वर्टिड कोमा तो आगले का नाम नहीं बताया भगेल को देनी थी अब आरोप ये लगा तो इसमें स्यासत होनी जी सब कुछ होना था वार पलट वार भी होना था बीजेपी ने क्या आरोप लगाया बीजेपी ने कहा कि ये पैसा कॉंग्रेस के लिए आया था तो कॉंग्रेस ने सफाई दी खुद चीप मिनिस्टर भुपेश भगेल सामने आ गए मगर उल्टा पूर्व सियम रमन सिंग को ही कटगरे में खड़ा करने लगे इतना ही नहीं इडी ने एक दावा और किया है इडी ने कहा है कि उसको कई भेनामी बैंक अकाउंट्स का भी पता चला है इस पूरे मामले में जिसमें 10 करोड रुपे की रकम जबा है इन अकाउंट्स और पैसे का असल मालिक कौन है इसकी परताल भी इडी ने तेज कर दी है सीन 36 गड़ में भिलाई के एक होटेल का है पारकिंग में कार खड़ी है और कार के उपर नोटों का ठेर लगा है पांट पांट सो के कुल 3 करोड 12 लाख रुपे है सूचना इडी को मिली और मौके पर ही सारी रकम पकड़ी गई बताया जा रहा है कि पैसा दुबई से भेजा गया था 36 गड़ चुनाओ में इस्तेमाल होना था लेकिन छापे मारी में सब पकड़ा गे बीजेपी का आरोप है कि सारा पैसा सटेवाजी एप महादेव बुक का है और इसका कनेक्शन कॉंग्रेस से है कि महादेव एप का नाम जैसे ही आता है ब्रिज मोहन जी ये कहा जाता है इसका पैसा चुनाओं में लगने वाला था ये कहा जाता है कि इसको कि अगर एडी कारवाई कर रही है तो पैसे का फ्लो रुख जाएगए ये महादेव एप है क्या और कैसे कांग्रेस इसके साहरे चुनाओं लड़ना चाहती थी ये जो महादेव एप है ये कांग्रेस की और भुपेज बगेल जी की अवैद कमाई का सबसे बड़ा साधन है आखिर ये महादेव एप चलाने वाले भिलाई और दुरुक से ही क्यो है और मुख्य मंत्री जी, गिरी मंत्री जी, क्रिसी मंत्री जी, जल संसाधन मंत्री जी ये सब दुरुक जिले से हैं और मेरी जानकारी में तो एक बार महादेव एप के जो सरगना है उनको चतिसगर पुलिस ने पकड़ भी लिया था बाद में उनको छोड़ दिया ED के मुताबिक चुनाम मैं एक पार्टी की मदद के लिए ये पैसा दोबाई से कोरियर के जरीए आया था भेजने वाला महादेव एप का प्रमोटर है भिलाई से हुई नोटों की बरामदगी के बाद महादेव एप सौरब चंद्राकर और उसका जूस का कारुबार सुर्खियों में आ गया है महादेव एक ऑनलाइन बैटिंग एप है इसका किंगपिन दुबाई में रहता है और इस एप ने करोडों का खेल दुनिया भर में चला रखा है एक अनुमान के मताबिक इस एप से रुजाना करीब सौ करोड रुपए का सटा होता है जूस कॉर्णर से मैं आपको ये कहानी सली बता रहा हूँ क्योंकि सौरब चंद्राकर ने जूस सेंटर चलाने से ही अपने करियर के शुरुआत की थी लेकिन जिस लड़की को वो प्यार करता था उसकी शादी में उसने उसे 90 करोड रुपए का हीरा दिया है आप इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं सौरब चंद्राकर ने 90 करोड का हीरा अपनी पत्नी को दिया है और बच्पन से ही उस लड़की से वो प्यार करता था भिलाई के जूस वाले सौरब चंद्राकर का बेटिंग कारोबार 20,000 करोड रुपए से ज़्यादा का बताया जाता है सौरब इस दंदे को फैलाने के लिए 36 गड़के हजारों युबाओं का इस्तिमाल कर रहा है इस महादेव सट्टा एप की जो पहली रिपोर्ट थी वो हिंदोस्तान टाइम्स में रितेस मिस्रा की रिपोर्ट थी और उसमें उन्होंने इस बात का जिक्र किया है कि ये 5,000 करोड का ब्यापार सुरू हुआ था जो अब 20,000 करोड तक पहुँच गया है और इससे भी ज़्यादा पहुँचने की बात कही जा रही है इसके अलावा इसके अलावा 4-5,000 ऐसे लड़के हैं जिन लड़कों को सौरब चंद्राकर ना केवल 36 गड़ से ले कर गया बलकि दुबई में उसने उन लोगों को सेटल कर दिया है और कहा ये भी जाता है कि वो लड़के भी आज 100-100 करोड के आसामी है अब सवाल ये है कि क्या सट्टेवाजी का पैसा पार्टियों को चंदे के रूप में आ रहा है या लोगों को बांटने के लिए दो नंबर में ED के इस खुलासे से इन आरूपों को बल मिला है भिलाई से मिले पैसे का कनेक्शन सत्ता रूड कॉंग्रेस पार्टी से बताया गया है लेकिन 36गर सीएम भुपेश बगेल के एक सलाहकार का नाम भी आया लेकिन कॉंग्रेस इसे जूट बता रही है भारती जन्ता पार्टी और उनसे जुड़े लोग लगातार महादे वैप के मामले में पकड़े जा रहे हैं और इसी कड़ी में जब कल रात ED ने दभिश दी भिलाई में तो बापा नाम के वेक्ति के घर में दभिश दी गई जो भारती जन्ता पार्टी के खुरसी पार का पारशत प्यूश मिश्रा है उसका रोज का सहयोगी है और ये लोग कही न कहीं प्रेम प्रकाश पांडे जो पूरु मंत्री है उनके लिए फंडिंग का अरेंजमेंट करते वे महादे वेप से जुड़े लोगों के माध्यम से पैसों की उगाही कर रहे थे मसला बड़े आर्थी कपराश से जुड़ा है चुनाब के चलते इसमें सियासी रंग चड़ना लाजमी है मसला बड़ा गंभीर है पॉलेटिकल पार्टियों की फंडिंग को लेकर पॉल बॉंड का मसला सुप्रीम कोर्ट में तो चली रहा है और चंदे के नाम पर करोणों रुपे की काली कमाई इदर से उदर हो रही है जांचे जैंसियों की ये जो सारी धर पकड़ है और इससे मिले सबूत इसी की गवाई तो दे रहे है लगता है दो नंबर का ये सारा खेल जो है इसका हिसाब सुप्रीम कोर्ट को ही करना पड़ेगा क्योंकि अब वक्त आ गया है और मुझे लगता है करना भी चाहिए जब स्यासत की शोर में खबर खोने लगे जब सूचनाए कम हंगामाद ज्यादा होने लगे तब जुरूरी है सम्विधान के पन्ने पलटना खबर की तेह हटा कर आगे निकलना मगर ये करेगा कौन इसलिए अब टूटेगा मौन जिसे मालूम है स्यासत की विसाथ जिसने देखी है सत्ता की शेह और माथ पक्की खबर सच्ची बात एक घंटे सिर्फ आपके साथ भारत की बात रोहित सिंग सावल के साथ सिर्फ एबीपी नियूज बर एबीपी नियूज आपको रखे आगे